आज का प्रोडक्ट एक सिंपल बट इंट्रेसिंग प्रोडक्ट है ये है वाडरोब आयर सेंसर Black Teelectrodeck Companies प्रोडक्ट को सब्लाइ करती है ये सेंसर स्पेशली डिजाइंड है वाडरोब के लिए सबके घरों में अलमारी होती ही है और कभी कभी रूम की लाइट्स उन अलमारियों में अच्छे से रिफलेक्ट नहीं कर पाती तो अंदर का दिखना मुश्किल हो जाता है इस सेंसर का यूज करके अलमारी के अंदर एक LED बल्ब लगाने से जैसे ही अलमारी खोलेंगे वैसे ही वो LED बल्ब ओन हो जाएगा तो कैसे काम करता है ये product specifications working आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं तो आपके busy schedule का ध्यान रखते हुए बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं जल्दी से शुरू ये है product का box, box पर इस side पर specifications mentioned है और इस side पर connections wiring दी हुई है खोलते हैं इस box को ये है manual, same specifications और necessary information के साथ ये है दो self tapping screws इस sensor को cupboard के अंदर mount करने के लिए ये है main unit, IP20 इसके उपर लिखा हुआ है plastic quality and finishing काफी अच्छी है light in weight है ये product, ये है sensor, IR sensor 1.5 meter, 1.5 meter लंबी wire के साथ आता है इस black casing में होता है ये sensor ये complete unit 230 volts पर operate होता है 5 ampere current capacity है इसकी और output load की बात करें तो 500 watt तक maximum load operate कर सकता है ये इस sensor का sensing distance है 5 to 6 centimeter तक तो यहां देना है power supply 230 volts और इस side connect करना है load को sensor connected है वैसे और हमें जो connections करने हैं उसके लिए इस cover को निकालना होगा तो चलिए connections करते हैं सबसे बेरे screwdriver से इसे खोलते हैं इस side power supply wire connect करना है इस side load power supply wire connect करते है load की wire connect करते हैं अभी LED bulb है यहां load installation tape की help से मैं connection करता हूँ LED bulb से लेकिन final connection प्रॉपर ही करना है आपको sensor connect करते हैं अभी multimeter से एक बार चेक कर लेते हैं connections कहीं short तो नहीं है ओके अब मैं power supply on करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि जैसे ही sensor के सामने हाथ रखता हूँ वैसे ही LED bulb off हो जाता है क्योंकि कुछ ऐसे ही type का operation हमें चाहिए जैसे ही wardrobe का door open होगा वैसी lights on होनी चाहिए और जैसे ही wardrobe का door close होगा वैसी lights off होनी चाहिए और आप यहाँ देख सकते हैं कि bright objects के लिए IR sensor जो है वो maximum range देता है और dark objects के लिए काफी कम range देता है तो wardrobe पर जहां यह sensor होगा उसकी sensing area को silver या white tape से आपको cover कर लेना है अच्छी sensing range मिलने के लिए तो दोस्तो I hope कि आपको यह product ज़रूर पसंद आया होगा ब्लैक टी electrotec company इस product को supply करती है bulk quantity में आप खरीद कर इस अच्छे price में बेच सकते हैं काफी अच्छा business potential है इस product का क्योंकि wardrobe भी नहीं इसे आप और अलग-अलग applications में भी use कर सकते हैं personal inquiry के लिए आप हमारे instagram page पर हमें dm कर सकते हैं जिसकी भी link आपको description में मिल जाएगी इस वीडियो से related आपकी कोई सवाल है सुझाओंगे तो हमें कमेंट करना ना भूले अगर हमारा content आपकी लाइफ में जरा भी value add करता है तो like के सा subscribe परे साथ ही bell icon दबाना ना भूले जिस हमें जरा भूले शुख झार भूले जरा हमें जरा हमें जरा भूले जरा हमें